हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि शादी में क्या gift देना चाहिए। यानी जब हमारे किसी भी रिलेटिव की या हमारे अपने घर में या किसी रिश्तेदार के घर में कोई भी शादी होती है तो ज़ाहिर बात है हम gift देते हैं, कोई ना कोई सा gift देते हैं। हमारा दिल चाहता है कि हम उनको gift दें, या कोई हमारे फ्रेंड्स में शादी है या हमारे कोई किसी के भी मतलब पड़ोसी में या जिससे हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं वहाँ पर शादी है तो ज़ाहिर बात है हम gift तो देते ही हैं। gift देना भी चाहिए। हर इंसान को खुशी होती है जब उसके अपने किसी की शादी होती है तो उसे खुशी होती है कि हम उसे gift दें। अब gift में तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो मतलब gift में आप दे सकते हैं। अगर आप ज़्यादा थोड़ा अच्छा gift देना चाहते हो तो आप मतलब जैसे ऐसे क्रॉकरी का सामान होता है, क्रॉकरी का सामान भी दे सकते हैं आप, जूसर मिक्सर दे सकते हैं, या आप बेड शीटें दे सकते हैं, या आप किचन के कोई भी आइटम दे सकते हैं, या आप माइक्रोवेव दे सकते हैं। मतलब ये तो आपकी पॉकेट मनी पर मुनहसिर होता है, यानी पॉकेट मनी के हिसाब से आप gift दे सकते हो। जितना भी आप बड़ा gift देना चाहें तो बड़े आइटम दे सकते हैं, आप ज्वेलरी भी दे सकते हैं, कोई इयररिंग दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। और अगर आप उससे फिर कम में आ जाएं तो और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आजकल टीवी वगैरह भी थोड़े सस्ते हो गए हैं, लैपटॉप दे सकते हो। अगर आप ज़्यादा कॉस्टली देना चाहें तो आप लैपटॉप दे सकते हो, या जो भी जैसे आपके मन में हो आप इलेक्ट्रॉनिक सामान मतलब दे सकते हो, या किचन का सामान भी आप, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो किचन के हमारे यूज़ की होती हैं, डेली यूज़ में आती हैं, आप वो दे सकते हो। फिर आ जाता है कि आप अगर जैसे फ्रेंड्स हैं आपके तो आप उन्हें फ़ोटो फ्रेम दे सकते हो, या उनकी पिक्चर को आप एकदम बनाकर किसी से बनवा कर वो भी दे सकते हैं। मतलब फ़ोटो के अलावा आप अपने हाथ की कोई भी चीज़ उन्हें gift कर सकते हैं, फ़ोटो फ्रेम करके उनको gift दे सकते हैं। या ऐसा हो कि आप कॉलेज के ज़माने की कोई आपकी पुरानी पिक हो या कोई भी ऐसी यादगार पिक हो जो आप उसको याद रखना चाहो हमेशा हमेशा के लिए कि भैया हमारे फ्रेंड और हमारे दरमियान एक मोहब्बत का तोहफ़ा है, तो उसको भी फ़ोटो फ्रेम करा के आप उसको दे सकते हो। और ये भी हो सकता है कि आप हनीमून की फ़्लाइट टिकट भी दे सकते हैं, यानी भाई उनके हनीमून बहुत अच्छा सा गुज़रे, बहुत एंजॉय करें और आपको याद रखें कि भाई हमारे उस फ्रेंड ने हमें हनीमून टिकट दिया था।
और हमने बहुत ही एंजॉय किया था। इस तरीके से आप फ़्लाइट टिकट भी दे सकते हैं या लास्ट में ऐसा होता है कि जब हमारी कुछ समझ में नहीं आता और हम सोचें कि ओहो, अब तो बिल्कुल आखिरी वक्त आ गया है और हमने सोचा भी नहीं कि हम उसको क्या gift दें तो आप अमेज़ोन से पैसे भी भिजवा सकते हैं, उसमें सोने के सिक्के भी दे सकते हैं। अगर आप ज़्यादा ही कुछ देना चाहते हैं तो सोने के सिक्के दे सकते हैं, गोल्ड के सिक्के या सिल्वर के सिक्के कुछ भी दे सकते हैं। और जब लास्ट में आप वहाँ से जाएँ, वहाँ जाएँ उससे मिलने तो बिल्कुल आप फ्लावर ले जाना या बुक्के ले जाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये एक खुशी का तोहफ़ा होता है। जब आप कोई सा भी gift देंगे तो लास्ट में उसको एक बुक्के पेश करें, मोहब्बत का नजराना होता है वो फ्लावर, वो बुके जो इंसान एकदम खुशी के साथ खुद भी खिल उठता है। यानी फ्लावर तो खिले हुए होते हैं, उसका चेहरा भी खुशी के मारे खिल उठता है। तो ये होते हैं मोहब्बत के तोहफ़े जो शादी पे आप अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव को या पड़ोसी को या ऑफिस के कोई भी किसी भी जिसको आप जानते हो उसको दे सकते हो। तो ये सब gift होते हैं। तो फ़ैन आपसे मैं यही कहूँगी कि और भी बहुत सारे gift होते हैं जो आप दे सकते हैं। तो इस तरह आप मोहब्बत अपने फ्रेंड में बांटते रहिए, उनको शादी में gift देते रहिए और वो भी खुश रहें और आप भी खुश रहें। इसी तरीके से खुशियाँ बिखेरते रहिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स भी दें। बाय।